इस वक्त की बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज रीवा से है जहां कलेक्टर पतिभा पाल को जमानती वारेंट जारी किया गया है हाई कोट में हाजिर होने के निर्देश दिये गए हैं दरसल हाई कोट ने अब मानना के एक प्रकरण में नोटिस सर्व होने के बावजूद जवाब पेश नहीं करने पर रीवा कलेक्टर पतिभा पाल को जमानती वारेंट जारी कर दिया है बता दे निया मूर्ती दौरिकाधीस बंसल की एकल पीटने कलेक्टर को 11 मार्च को हाजिर होने के निर्देश दिये हैं इस मामले में 3 नवंबर 2023 को कलेक्टर को नोटिस जारी किया गया था और उन्हें सर्व भी हो गया था इसके बावजूद सुनवाई के दौरान उनकी ओर से कोई हाजिर नहीं हुआ और ना ही कोई जवाब प्रसुत किया गया चलिए आपको बताते हैं आखिर मामला क्या है रीवा के तहसील कार्यालाय में पदस्त उमेश कुमार्तिवाई ने विगत वर्ष याचिका दायर कर कहा था कि सामान प्रशासन विभाग ने 7 अक्टूबर 2016 को एक सर्कुलर जारी किया था याचिका करता की निउक्तियों निश्टो संतानने में हुई थी दस वर्ष की सेवा पूरी होने के बावजूद उसे उक्त सर्कुलर के तहट सेवा का लाभ नहीं दिया गया तो हाई कोर्ट ने 26 अप्रेल 2023 को कलेक्टर को निश्टेश दिये थे कि याचिका करता की अभ्यावेदन पर विचार कर 60 दिन में निढ़ने पारित करें आदेश का पालन नहोने पर अवमानना याचिका दायर की गई थी तो इस वक्त की बड़ी खबर है जहां हाई कोर्ट में हाजिर होने के निढ़न नहोने पर रीवा कलेक्टर पतिभा पाल को जमानती वारेंट जारी किया गया है